तो क्या हल चाले भाई लोग सेक्ट्रेक्स में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे गैंग कलर्स के बारे में हर गैंग का अपना अपना कलर कोड होता है एन इसे ऐसे यूनिफॉर्म यूस किया जाता है स्ट्रीट्स में ताकि कौन सा बंदा कौन से गैंग का है ये पेंते हैं या बैंडेना क्यारी करते हैं बैंडेना एक तरह से ग्यांग के फ्लैक की तरह काम करता है अब हर जगा फ्लैक तो नहीं ले जा सकते हैं इसलिए बैंडेना क्यारी करते हैं सेम अपने इदर भी फ्लैक के बदले गमचा वगेरा यूज करते हैं किसी देशी ओर्ग और शुरू करते हैं आज का एक्साइटिंग एपिसूड गैंग्स जो कलर्स से आइडेंटिफाई किये जाते हैं आज कल ये सिलसिला बहुत पहले से चलता आ रहा है 1600 ISV में इंगलेंड में कई सारे स्ट्रीट गैंग्स फॉर्म हुए थे और वहीं से ये बेसिक आइडिया आये था गैंग कलर्स का और तब हर गैंग वाले अलग-अलग कलर्स पहनते थे और लेटर ओन जब अमेरिका में ये गैंग्स वगेरा फॉर्म हुए तो ये गैंग ने अपना-पना कलर चूज किया पहले सिफ एक ही कलर था गैंग्स में और वो था ब्लू जो की क्रिप्स थे और इस गैंग का जब बटवारा हुआ तो सेंटिनल हाइ स्कूल के जर्सी से ब्लर्ड गैंग ने अपना कलर रेड चूज किया और जब ब्लाक डिसाइपल्स फॉर्म हुए तो उन्होंने दे ग्रेट ब्लाक पैंथर पाटी से इंस्पारो के अपना कलर ब्लाक चूज किया और यही से ये सिलसिला चलता गया इवन जब हिप हॉप का existence हुआ तो इवन गैंग रिलेटेड रैपर्स भी अपने गैंग के बैंडनास एंड क्लोज वगेरा फ्लेक्स करने लगे थे तो अब हम बात करते हैं हर गैंग के कलर्स के बारे में तो सबसे पहले हम बात करते हैं रेड कलर के बारे में ये color usually use करते हैं blood gang के members और blood gang में भी अलग-अलग divisions है like mob pyro bloods, west side bloods, rolling bloods, etc. ये सब लोग red color ही use करते हैं और अपने इंडिया में MC stand, Sambata, Ika, MC THC जैसे rappers use करते हैं red bandana USA वगेरा में bandana के साथ he dress और even cars भी red ही use करना प्रिफर करते हैं कुछ blood gang rappers like the game blood gang के अलावा red color और कौन-कौन से gangs यूज करते हैं ये अब देखते हैं पहला है Northernos, ये एक Spanish gang है, ये California के Northern area में रहते हैं इसलिए इने Northernos बोला जाता है और इनके सबसे बड़े rivals Suranos है, जो Southern California से बिलोंग करते हैं और वो भी एक Spanish लोगों का ही gang है फिर इसके बाद आते है Fresno Bulldogs, ये Central California के सबसे बड़े drug gang है, जिसमें करीब 39,000 active gang members है इनका दबदबा streets और USA के jails में बहुत जादा है, और one of the most dangerous looking gang members है इसमें अब हम बात करते हैं blue color के बारे में, जैसा हम जानते है blue color क्रिप्स गैंग जादातर use करती है और USA का पहला street gang का दरजा है क्रिप्स गैंग को और ये gang बहुत बड़ी और danger है और हम जानते ही है कि क्रिप्स के सबसे बड़े दुश्मन bloods है rap game में भी बहुत सारे क्रिप्स गैंग में, जो blue color को rap करते है और इंडिया में VJDK और और भी कई सारे आटिस्ट क्रिप्स गैंग से inspired है इसके बाद आते है सूरेनोस, ये एक Mexican gang है जिसे मैंने पहले बताया था और इनके कटर दुश्मन है नोर्थेनोस नोर्थेनोस जहाँ पे red color यूज़ करते है वही सूरेनोस, blue color यूज़ करते है उनके oppose में blood gang, creep gang और black disciple के बाद सूरेनोस ही सबसे खतरना गैंग के लिस्ट में फोर्थ नमबर पे आते है इन दो गैंग के अलावा blue color यूज़ करती है MS-13 gang MS-13 one of the most notorious gang है US में इनके 8,000 से 10,000 active gang members है लेकिन all over the world इनके 50,000 से 70,000 active gang members है और इन लोग का main काम है human trafficking, drug dealing, murder, extortion, robbery वगेरा अब चलते हम black color के और black color यूज़ करते है black disciples और gangster disciples जिने commonly BD और GD रफर किया जाता है लेकिन एक basic फरक ये है कि गैंग से disciples black के साथ blue यूज़ करते हैं और वोही black disciples black के साथ white यूज़ करते हैं और ये दोनों gang भले ही black color ऐसे basic यूज़ करते हो लेकिन एक दूसरे के कटर दुश्मन है अब बात करते हैं हम yellow या gold color के बारे में Latin Kings को prison gang भी कहा जाता है और इनके कई सारे members gang चलाते हैं jail में ही और इनके सबसे बड़े दुश्मन है crib gang और MS-13 वगेरा उसके बाद yellow color या yellow bandana यूज़ करते है white slots इनका main location है Chicago और यहीं पे gangster disciples से इनकी कटर दुश्मनी भी चलती है अब चलते है next color की और जो है pink pink color वेसे यूज़ करते है gay boys gangsters और ये एक LGBTQ gang है ये वेसे कोई violent gang नहीं है बट गे लोग के rights के लिए हमेशा active है और इस gang के main ally है Lil Nas X जिनने आप usually pink outfits में देख सकते हो देन बारी है green color की ये color यूज़ करते है कुछ bounty hunter bloods और ये usually red ही wave करते है लेकिन green इनका एक signature है specifically वेसे pink और green से आपको GTA San Andreas के ballast और grow street gang भी यादा सकता है मैं सोच रहा हो कि GTA San Andreas के gang को explain करते हुए एक video करूँ आप लोग interested हो तो ज़रूर बताना comment करके ओके तो back to our topic maroon and orange color bandanas भी कुछ blood gang member use करते है ऐसे side color तो ये था भाई लोग कुछ main gang colors अगर आप US वगेरा जाओगे तो थोड़ा सोच समझ के ही किसी hood में bandanas flex करना I hope ये video से आप hip hop के बारे में और जाने होंगे so next time आपके favorite rapper जो भी color का bandana flex करेंगे आपको समझ आ जाएगा वो कौन से gang को rap कर रहे है तो इसी के साथ चलते हैं आज के shout out की और पहला shout out है to be deep इनका गाना चहरे 2 release हो चुका है सब लोग check मारना अपना भाई है और बहुत hard काम है इनका फिर है music AK भाई का गाना mindset drop हो चुका है check करना then है कचकू इनका गाना last call सुनना जरूर अब है रीजो इनका गाना made in 90s check मारना और भाई को support करना and last but not the least है अपना छोटा भाई P16 इनका गाना you are only सुनना जरूर और इन सभी गानों का link में description में डाल दूँगा आप लोग support जरूर करना और ऐसे ही आगे underground को push करते रहना तो ये था भाई लोग आज का वीडियो अगर आप hip hop सुनते हो या artist हो तो हमसे instagram पे जरूर जुड़ना तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखना अपने घरवालों ख्याल रखना समझता हूँ चले समझ मेरे बाई या दान था पहले जातिल हूँए हाज पसाथा रएदा हूँ कातिल हूँए मैंने कहा तरा तुझे कभी मेरा वक्त आएगा